Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE. बच्चों NEET 2024 SYLLABUS रिडक्शन के रिगार्डिंग एक अपडेट आई है। Though it is not an official update, NTA या फिर NMC की वेबसाइट पर कुछ नोटिस अपलोड नहीं हुआ है, लेकिन टाइम्स ऑफ इंडिया ने आर्टिकल रिलीज किया है बच्चों। और अपने यूट्यूब के NEET से रिलेटेड पिछले पाँच साल के एक्सपीरियंस के बेसिस पर बताऊं तो टाइम्स ऑफ इंडिया की news most of the time authentic ही रही है। तो टाइम्स ऑफ इंडिया के रिसेंट इंटरव्यू में NTA ने चीज मेंशन करी है कि NMC ने NEET 2024 का जो लेटेस्ट SYLLABUS रिलीज किया है, जिसके बेसिस पर आप लोग तैयारी कर रहे हैं, न्यू एनसीईआरटी बेस्ड जो आपका SYLLABUS है, उसके रिगार्डिंग भी अभी भी एस्पिरेंट्स में क्लियरिटी नहीं आई है। हम लोग वी आर स्टिल कंफ्यूज ना। जैसे Biology में अगर मैं बात करूं what is living, ये टॉपिक न्यू एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, लेकिन NMC अपडेटेड SYLLABUS में दिया हुआ है। हमारी मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स में ग्रामिने, क्रूसीफे ये फैमिलीज इंक्लूड करी हुई है, लेकिन न्यू एनसीईआरटी में ऐसे टॉपिक्स नहीं दिए हुए हैं। तो कुछ कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि न्यू एनसीईआरटी में मौजूद नहीं है, लेकिन NMC ने फिर भी NEET के SYLLABUS में दिए हुए हैं, जिसको लेकर अभी तक हम लोग अनश्योर है कि हमें वो चीज NEET 2024 के लिए पढ़नी है या फिर नहीं पढ़नी है। तो इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए NTA ने टाइम्स ऑफ इंडिया द्वारा हो रहे रिसेंट इंटरव्यू में ये चीज मेंशन करी है कि बाय नेक्स्ट वीक वो लोग NEET 2024 का एक लाइटर SYLLABUS रिलीज करेंगे। ये SYLLABUS पहले NMC और बाकी सारे एजुकेशन बोर्ड से डिस्कस करने के बाद डिजाइन किया जाएगा। तो बाय नेक्स्ट वीक हम लोगों को ये क्लियर हो जाएगा कि जो न्यूली एडेड टॉपिक्स हमारे NEET 2024 में ऐड हुए हैं वो टॉपिक्स भी हमें पढ़ने हैं या फिर नहीं पढ़ने हैं। तो फिलहाल के लिए आपको क्या करना है, पैनिक नहीं होना है ये सोचते हुए कि जो हम पढ़ रहे हैं अब वो आएगा या फिर नहीं आएगा। फिलहाल आप लोग वो टॉपिक्स पढ़ो जो कि न्यू एनसीईआरटी में दिए हुए हैं, जिसको लेकर आप श्योर हो कि ये तो आएंगे ही आएंगे। और जो वो टॉपिक्स हैं जिनको लेकर हम अनश्योर हैं, जैसे कि मॉर्फोलॉजी की वो एक्स्ट्रा फैमिलीज वाला पार्ट, what is living वाला पार्ट जो कि न्यू एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है, एक डेढ़ हफ्ते रुक जाइए, जैसे ही NTA कंफर्म कर देता है फाइनल SYLLABUS फॉर NEET 2024, फिर तैयारी शुरू करना। यही मेन रीजन था कि अभी तक मैंने आप लोगों के लिए अपने यूट्यूब चैनल पर सिर्फ फ्रॉग टॉपिक पढ़ाया था, क्योंकि ये फ्रॉग न्यूली एडेड टॉपिक है जो कि न्यू एनसीईआरटी में तो मौजूद है और NMC ने कंफर्म भी किया हुआ है कि NEET में आएगा। लेकिन इसके अलावा मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स की जो एक्स्ट्रा फैमिलीज है ग्रामिनी, क्रूसीफेई, वो फिलहाल मैं नहीं पढ़ा रही हूं क्योंकि उसको लेकर अभी हम श्योर नहीं है, क्योंकि वो टॉपिक न्यू एनसीईआरटी में नहीं दिया हुआ है। तो एक छोटी सी न्यूज है आप सभी के लिए कि NEET 2024 का एक लाइटर SYLLABUS अगले एक डेढ़ हफ्ते में आप सभी को मिल जाएगा। उस SYLLABUS के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आती है बच्चों तो आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। देखो आने वाले दिनों में ना बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी अपडेट्स आने वाली है, तो मैं कोशिश करूंगी अपने चैनल पर जब भी वीडियो अपलोड करूं तो मुश्किल से एक डेढ़ मिनट की ये वीडियो हो, ताकि आप लोगों का ज्यादा टाइम वेस्ट भी ना हो। वीडियो की शुरुआत में ही आप लोगों को बता दूंगी कि जो बात मैं करने वाली हूँ वो NTA NMC का ऑफिशियल अपडेट है या फिर कोई आर्टिकल की बेसिस पर मैं न्यूज बता रही हूँ, ताकि आप लोग एकदम क्लियर रहो कि ये अपडेट ऑथेंटिक है या फिर नहीं है, ऑफिशियल है या फिर अनऑफिशियल है। ठीक है बच्चों, आपकी Biology की प्रिपरेशन के लिए मेरी प्लेलिस्ट सेक्शन जरूर चेक करिएगा। NCERT की मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन वाली प्लेलिस्ट है, जहां पर मैं क्लास इलेवन ट्वेल्थ Biology की NCERT की एक एक लाइन का 59 सेकंड्स में क्विक रिविजन करवा रही हूँ।
Biology super shorts नाम से मेरी एक और प्लेलिस्ट है जहां पर एक एक टॉपिक को मैं 59 सेकंड्स के अंदर समझा रही हूं। क्लास 11 12 Biology के डिफिकल्ट टॉपिक्स के लिए मेरी ये दोनों प्लेलिस्ट चेक करिएगा। जेनेटिक्स की प्लेलिस्ट भी जरूर चेक करिएगा और डिफिकल्ट टॉपिक्स को याद करने के लिए NEET Biology Short desi trick videos वाली प्लेलिस्ट चेक करिएगा। मेरे टेलीग्राम चैनल BIOLOGYATEASE से आप लोग Biology के हर एक चैप्टर से, हर एक यूनिट से, Biology फुल SYLLABUS से मॉक टेस्ट की PDF completely free of cost download कर सकते हैं और Biology के खूब सारे questions free of cost practice कर सकते हैं। मैंने एक और यूट्यूब चैनल ओपन किया है BIOLOGYATEASESHORTS नाम से, तो NEET 2024 2025 रिलेटेड जितनी भी preparation related video, update related video होगी उनको मैं शॉर्ट्स की फॉर्म में इस चैनल पर अपलोड करूंगी। और इसी चैनल पर मैं आप लोगों का Biology का क्विक रिवीजन करवाने के लिए आप लोगों को हर दिन कलरफुल पोस्टर्स प्रोवाइड करा रही हूं। इन पोस्टर्स में आप लोगों को पिक्चर्स भी मिलेंगी ताकि आप लोग यूट्यूब पर जब भी आए आप लोगों का Biology का क्विक रिविजन हो सके। तो आप सभी NEET 2024 एस्पिरेंट्स के लिए अगले एक से डेढ़ हफ्ते के अंदर एक न्यू लाइटर SYLLABUS इंट्रोड्यूस होने वाला है। ये SYLLABUS न्यू NCERT बेस्ड ही होगा, लेकिन उस चीज को लेकर हमें श्योरिटी हो जाएगी कि न्यूली एडेड टॉपिक्स हमें पढ़ने हैं या फिर नहीं पढ़ने हैं। अगर पढ़ने हैं तो कौन-कौन से टॉपिक्स पढ़ने हैं। Thank you so much for watching this video and if you like it make sure hit the like button and subscribe to my channel for the upcoming videos. Thank you.